आप भी हैं नाइन मंथ में और आपको भी ये डर लगता है कि हमारी डिलीवरी कहीं ऑपरेशन सीजर से तो ना हो जाए, मुझे ऑपरेशन डिलीवरी का सामना तो नहीं करना पड़ेगा। और आपको ऐसा लगता है कि मेरा सर्विक्स आसानी से खुल जाए और हमारी नॉर्मल डिलीवरी कम दर्द में और आसानी से हो जाए। अगर आपको भी ऐसा लगता है तो ये वीडियो टोटली आपके लिए है। अगर आप नाइन मंथ, आठ मंथ और नाइन मंथ में हैं तो, और आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ऐसे घरेलू नुस्खे बताने वाली हूँ जिसको कि आप आजमा के और आप अपने साथ प्रयोग करके, इस्तेमाल करके आप अपने सर्विक्स का मुंह आसानी से ओपन करेंगी और कम दर्द और आसानी से नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात समझा दूं और बता दूं कि अगर आपकी जो आपका जो शिशु है वो सही पोजीशन में है, यानी कि नॉर्मल डिलीवरी के पोजीशन में है। नॉर्मल डिलीवरी का पोजीशन यही होता है कि आपके शिशु का हेड आपके पेल्विस एरिया में एंटर होना चाहिए और हाथ और पैर ऊपर होना चाहिए, तो ये नॉर्मल डिलीवरी का पोजीशन माना जाता है। दूसरी बात है कि आपका जो है पानी अच्छी मात्रा में होना चाहिए, आपके अंदर पानी अच्छी क्वालिटी अच्छी मात्रा में होना चाहिए, जिसे एमनियोटिक फ्लूइड कहा जाता है। इसके बाद आपका शिशु जो है नॉर्मल पोजीशन के लिए तैयार हो, यानी कि आपका शिशु अच्छे से उसका विकास हुआ हो और अच्छे से वो तैयार हो, अपने आप को तैयार किया हो और आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी हो। और कितनी महिलाओं का आपने देखा होगा कि अंत में लास्ट में उनकी जो बीपी है फ्लेक्सिबल होने लगती है, यानी बीपी हाई हो जाती है। तो जब आपकी बीपी भी, बीपी, शुगर, थायराइड, इन सब का लेवल अगर अच्छे से होगा तो ये सब जो मैं नुस्खा बता रही हूँ ये सब करेंगी तो आपको हंड्रेड परसेंट लाभ होगा और आपकी नॉर्मल डिलीवरी आसानी से हो जाएगी। अगर बट यहाँ पे बात हो रही है घरेलू नुस्खा की, तो घरेलू नुस्खा नुस्खा वो कौन कौन सा है? तो नौवां महीना जब आपका लग जाता है तो आपको सबसे पहले आपको सुबह में गर्म पानी का इस्तेमाल करना चाहिए। सुबह में तो कई कीजिए ही कीजिए गुनगुने पानी का, हो सके तो आप दिन भर गुनगुने पानी पीजिए। इससे क्या होता है कि आपकी मांसपेशियां लचीली, पेल्विस एरिया की जो मसल्स है वो लचीली होती है, मुलायम होती है और आसानी से नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है कम दर्द में। और आपको गर्म तासीर की चीज़ों का इस्तेमाल करना है। इसमें आपको खजूर और बादाम, अखरोट, तिल के लड्डू, अजवाइन के लड्डू, ये सारे चीज़ अपने डाइट में शामिल करना ही करना है। ये जो आप बादाम पहले खाती थी छिलके वाली उतार के, यानी कि बादाम को भिगो दिया, उसका छिलका उतार लिया और उसका इस्तेमाल कर लिया। लेकिन अब आपको नाइन मंथ में जब आप आ चुकी हैं तो इसको ऐसे नहीं खाना है, आप छिलका सहित जो है बादाम को आपको सेवन करना है। इसके बाद आपको अखरोट खाना है, इसमें ओमेगा थ्री रहता है, ये भी आप गर्म तासीर की चीज़ें होती हैं। और सुबह सुबह एक गिलास दूध के साथ या तो तिल के लड्डू या तो अजवाइन के लड्डू, दोनों में से एक कोई खाना है आपको, दोनों एक साथ बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए, नहीं तो ज़्यादा आपको गर्म कर देगा। इसके बाद आप जब रात में सोने जा रही हैं तो एक गिलास दूध में या तो केसर के कुछ धागे मिलाकर ले लीजिए या फिर एक पिंच हल्दी ले लीजिए। ये भी काफ़ी गर्म होता है गुनगुने दूध में, ये भी आपके मांसपेशियों को जो लचीला बनाता है और आपकी मसल्स को भी लचीला बनाता है और नॉर्मल डिलीवरी होने में कोई दिक्कत और परेशानी आपको नहीं होगी, कम दर्द में आसानी से हो जाएगी।
आपको सुबह और शाम थर्टी थर्टी मिनट का वॉक करना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ ही आपको एक्सरसाइज भी आपको करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक्सरसाइज और वॉक करने से आपकी जो मांसपेशियाँ होती है वो लचीली होती है और लचीली होने के साथ सर्विक्स को जल्दी से और आसानी से खोलने में काफ़ी हेल्प करती हैं। तो ये आप ज़रूर करें। इसके बाद मैं आपको लास्ट में ये बताऊंगी कि रिक्वेस्ट करूंगी कि आप टेंशन ना लें। अगर आप टेंशन लेंगी तो आपके सारे किए कराए पे पानी फिर जाएगा, क्योंकि जो नॉर्मल डिलीवरी का हार्मोन होता है रिलैक्सन और ऑक्सीटोसिन, वो आपके उत्तेजित नहीं होगा और जब उत्तेजित नहीं होगा तो नॉर्मल डिलीवरी सीजर में बेवजह लास्ट में जाके बदल जाएगी और टेंशन लेने से आपकी बीपी भी हाई रहती है। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, टेंशन को इस समय कुछ दिनों के लिए दूर रख दीजिए। आप अपने केवल तो केवल नॉर्मल डिलीवरी पे फोकस कीजिए और अपनी प्रेगनेंसी पे फोकस कीजिए। आपको अपने आप को बहुत ज़्यादा थकाना नहीं है, क्योंकि आपको नॉर्मल डिलीवरी चाहती हैं तो नॉर्मल डिलीवरी में आपकी जो है एनर्जी काफ़ी जब रहेगी तभी आप नॉर्मल डिलीवरी की प्रोसेस को कवर कर पाएंगी और जब डॉक्टर बोलेगा पुश करने के लिए तो पूरी ज़ोर से पुश कर पाएंगी, नहीं तो नॉर्मल डिलीवरी की प्रोसेस को कवर नहीं कर पाएंगी और बीच में ही थक जाएंगी और जितना मेहनत नाइन मंथ की है सब बेकार हो जाएगा और लास्ट में आपको सीजर करना पड़ेगा। तो आप इस समय जितना हो सके आराम करें, अपनी डिलीवरी पे फोकस करें, अपने आप को थकाएं नहीं लास्ट के मंथ में। और जो डिलीवरी की तैयारी है, ब्रीदिंग एक्सरसाइज है, जितनी भी एक्सरसाइजें हैं, सांस लेने वाली एक्सरसाइज है, सारी एक्सरसाइजें करें ताकि आपको डिलीवरी के वक्त सारे काम है आई और कम दर्द में आपको अच्छा खासा नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगा। तो हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना जाइएगा नहीं। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।